नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज तिवारी एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल devbhoomi uttarakhand में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और उत्तराखंड से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप मेरे ब्लॉगर पेज को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड में स्थित पंच केदारों के बारे में, जो कि उत्तराखंड में स्थित हैं पांच केदार। ये सब रुद्रप्रयाग, कुछ रुद्रप्रयाग ज़िले में स्थित हैं, वो कुछ चमोली ज़िले में स्थित हैं। उनके बारे में मैं आगे वीडियो में आपको जानकारी दूंगा, तो जुड़े रहे मेरे साथ। वीडियो को लाइक कर ज़रूर कर दें और share करें। तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला है दोस्तों केदारनाथ, जो कि केदार नामक घाटी पर स्थित है। यह बारह ज्योतिर्लिंगों में सर्वोच्च ज्योतिर्लिंग है। दूसरा केदार है दोस्तों तुंगनाथ, जो कि समुद्र तल से 3680 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ भगवान शंकर के भुजाओं की पूजा की जाती है। तो दोस्तों, यह विश्व में सबसे ऊंचा शिव मंदिर भी है, जो कि उत्तराखंड का तुंगनाथ मंदिर। आप जो उत्तराखंड से जुड़े हुए लोग हैं वो मंदिर के बारे में जानते रहते जानते होंगे ज़्यादा। दोस्तों, पौराणिक कथाओं के अनुसार माना जाता है कि भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए पांडवों ने इस मंदिर का निर्माण किया था। यह मंदिर एक हज़ार वर्ष पुराना शिव मंदिर है। दोस्तों, तीसरा है रुद्रनाथ। जो तीसरा केदार है वो रुद्रनाथ केदार है। यह समुद्र तल से दो हज़ार दो सौ छियासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह एक गुफा के रूप में स्थित है, जिसमें भगवान शिव के मुखाकार की पूजा की जाती है। रुद्रनाथ में एक रास्ता उगम घाटी से दुर्गम गांव से गुजरता हो जाता है। दोस्तों, भारत में रुद्रनाथ एक ऐसा मात्र स्थान है जहां भगवान शंकर के जो है वो मुखाकार की जो पूजा होती है वो की जाती है, और ऐसा कोई स्थान नहीं है जहां भगवान शिव के मुखाकार की पूजा होती हो भारत में।
दोस्तों, चौथा केदार है हमारा मदमहेश्वर, जो कि चौखंबा शिखर की तलहटी में तीन हज़ार दो सौ नवासी मीटर की ऊंचाई पर मदमहेश्वर मंदिर जो है वो स्थित है। दोस्तों, मदमहेश्वर मंदिर में भगवान शिव की ना, पूजा नाभिलिंगम के रूप में की जाती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार यहाँ की जो बूंदें हैं, जो जल है यहाँ का, वह मोक्ष को प्राप्त करने वाला होता है। ये पौराणिक कथाओं के अनुसार माना गया है मदमहेश्वर मंदिर के बारे में।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, छः माह जो शीतकालीन होते हैं वहाँ पे मदमहेश्वर मंदिर के जो कपाट हैं वो बंद रहते हैं। छः महीने जो शीतकालीन छः महीने होते हैं उसमें मदमहेश्वर मंदिर के सारे कपाट जो हैं मंदिर में पूजा अर्चना नहीं हो पाती है। और दोस्तों, आप उत्तराखंड के अगर किसी भी मंदिर के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे ब्लॉगर पेज पे चले जाइए, वहाँ आपको हिंदी में इसकी जानकारी मिल जाएगी और वर्डप्रेस में आपको इंग्लिश में इसकी जानकारी मिलेगी। दोस्तों, आप हम चल रहे हैं पंच कल्पेश्वर महादेव। यह समुद्र तल से इक्कीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और दोस्तों यहाँ भगवान शिव के जटाओं की पूजा की जाती है। कहते हैं कि इस स्थान में दुर्वासा ऋषि ने कल्प वृक्ष के नीचे घोर तपस्या की थी, तभी से यह स्थान कल्पेश्वर या कल्पनाथ के नाम से प्रसिद्ध हुआ। और दोस्तों साथ ही मैं आप लोगों को यह बताना चाह रहा हूँ कि इन मंदिरों के बारे में आप लोगों को अलग से वीडियो अलग से मिलेगी। हर एक मंदिर के बारे में आप जुड़े रहे देवभूमि उत्तराखंड के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको share करें। और उत्तराखंड के किसी भी टॉपिक के बारे में आप जानना चाह रहे हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आप तक उस वहाँ की जानकारी पहुँचाने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों मेरी ये छोटी सी कोशिश आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।